नमस्कार, स्पोर्स की खबरों में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ अंके तोर आई ये आप खबरे देखते पिस्तार से मुबई टेस्ट मैच में टीम इंडिया ने इंग्लेंड को एक पारियो 36 रन से हरा कर जीत पर कब से जमा लिया है इसके साथ ही भारत ने 5 टेस्ट मैच की सीरीज में 30 से आगे हो गया है भारत के तरफ से आरश्विन ने 6 विकेट तो रविंद्र जड़ेजन एक दो विकेट वहीं जैनती आदव और भुपनेश्वय कुमान ने एक एक विकेट लिया है विराट कोहली अंतराश्वी करियर में भले ही शांदा फॉर्म से गुजर रहे हो लेकिन इंगलेंग के तेज गेंदवाज जीमी एडरसन ने उन पर कटाक्ष करती हुए कहा कि अगर भारती कप्तान की तकनीकी खामिया उजागर नहीं हो रही है तो उसका कारण मददगार भारती विकेट है जिसमें परगती और मूव्मेंट की कमी है घरेलू समर्थकों की जबरदस्त होसला अवजाई के बीच कैलला ब्लास्चर स्टीम ने रविवार कुस्थानी जवाला नहरू स्टेडियम में खेलेगा हीरो इंडियन सूपर लीग के तीसरे सीजन के दूसरे सेमी फाइनल के पहले चरण के मुकाबले में दिल्ली डाइन अपनी स्टिती मजबूत कर ली होती लेकिन लुईस सुआरेज और मैसी दोनों ही ला लीगा में सबसे निचले पायदान पर चल रही टीम के खिलाफ गोल करने के दो बड़े मौके गवा बैठे इंगलैंड के खलाफ चौते टेस्ट मैच में नौवे करम पर बल्ले बाजी करते हुए शतक बना कर इतिहास रचने वाले जन्त यादव ने का है कि उन्होंने तो इस शतक के बारे में सोचा भी नहीं था जन्ने रविवा को टस्ट क्रिकेट में नौवे क्रम पर बल्ले बाजी करते हुए शर्टक लगाने वाले पहले भारती क्रिकेटर बन गए फिलाल इस बुलेटिन में इतना है आप बने रहे हैं EMS TV के साथ नमस्कार अब चुट्टे की जिग जिग करो जिग जिग क्यों पेटियम करो माइल्स में तुम थोड़ी सी स्मायल बरो पेटियम कर रहो नौट सेलफी ने ले रहो ज़्या हूँ सिंदगी जीने का नया तरीका शुरू करो पेटी एम करो पेटी एम करो भीजिए